Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए मुगल काल से संबंधित बीस अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ और जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। दोस्तों, मुगल काल से रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन हर एग्जाम में आपको देखने को मिलता है, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ मिलती रहे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, यदि आपसे सारे क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप हमारे साथ सॉल्व करें, आपका रिवीजन हो जाएगा। यदि आपसे क्वेश्चन नहीं आते तो आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहे, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर बताएं हमें। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया था? देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हाल में जो एग्ज़ाम हुआ था railway का, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था। तो दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किया दोस्तों शाहजहाँ ने, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, शाहजहाँ था, इसके द्वारा जो कुछ और प्रमुख अन्य इमारतें बनवाई गई थी, दिल्ली का लाल किला, दीवाने आम, दीवाने खास और दिल्ली की जामा मस्जिद मैंने आपको बताया। उसके अलावा आगरा की मोती मस्जिद और ताजमहल, ठीक है, इतने सारे बनवाया था शाहजहाँ ने। और शाहजहाँ के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा जाता है, तो ध्यान रखिएगा। दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? शाहजहाँ ने। साथ ही साथ आगरा में जो मोती मस्जिद है उसका भी निर्माण शाहजहाँ ने करवाया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। हुमायूं का मकबरा ये स्थित है दोस्तों दिल्ली में। कहाँ पे? दिल्ली में। देखिए दोस्तों, आपको कुछ और मकबरे में बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। बाबर का मकबरा कहाँ स्थित है? काबुल में। अकबर का मकबरा स्थित है सिकंदरा में। और जहांगीर का मकबरा स्थित है लाहौर में। शाहजहाँ का मकबरा स्थित है आगरा में, ठीक है। तो हुमायूं का मकबरा कहाँ है? दिल्ली में। साथ ही साथ बाबर का काबुल में, अकबर का सिकंदरा में, शाहजहाँ का आगरा में और जहांगीर का लाहौर में, ठीक है। तो आप नोट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किस किसका निर्माण किया था, किया गया था? तो गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किया था बुलंद दरवाजे का निर्माण, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? फतेहपुर सीकरी, उत्तर प्रदेश में। ये गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने इसका निर्माण कराया था, ठीक है। बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? फतेहपुर सीकरी, उत्तर प्रदेश में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट, बार बार पूछा जाता है क्वेश्चन, पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच हुई थी?
इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच हुई थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन है अकबर और हेमू के बीच, ठीक है। अकबर और हेमू के बीच हुई थी पानीपत की दूसरी लड़ाई। कब हुई थी? पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और हेमू के बीच, जिसमें कि इसमें अकबर विजयी हुआ था, ठीक है। तो याद रखिएगा पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस युद्ध में भारत में मुगल राज्य की, मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी थी? तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पानीपत का प्रथम युद्ध, ठीक है। पानीपत के प्रथम युद्ध में भारत में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी थी। कब हुआ था ये? इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच, जिसमें बाबर विजयी हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में पराकाष्ठा यानी चरमोत्कर्ष प्राप्त किया था? तो इसका आंसर पता है दोस्तों तो ज़रूर बताएँ। मुगल चित्रकारी, तो चलिए इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, जहांगीर के शासनकाल में, ठीक है। मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में पराकाष्ठा चरमोत्कर्ष पर प्राप्त किया था? जहांगीर के शासनकाल में, ठीक है। तो आप ज़रूर याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, जो जहांगीर के दरबार के प्रमुख चित्रकार जो थे थे आगा राजा, अबुल हसन, मोहम्मद नासिर, मोहम्मद मुराद, उस्ताद मंसूर, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। और दोस्तों जहांगीर ने आगा राजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्र चित्रणशाला की भी स्थापना की थी, ठीक है, चित्रणशाला। तो याद रखिएगा दोस्तों। आपको बता दें कि उस्ताद मंसूर और अबुल हसन को जहांगीर कम से नादिर नादिर अल उस और नादिर उज्जम्मा की उपाधि प्राप्त की थी और इसने संस्कृत के कवि जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि दी थी, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा प्रारंभ की थी? काफ़ी सिंपल और अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। किस शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा शेर शाह ने, ठीक है। पट्टा और कबूलियत की प्रथा किसने आरंभ की थी? शेर शाह ने। देखिए क्या थी पट्टा और कबूलियत। इसने जो अपने अधीनस्थ किसानों से संबंध संबंध स्थापित करने के लिए किया था और कबूलियत में जो है भूमि पर किराएदारों का अधिकार इसमें निहित होता था, ठीक है। तो किस शासक ने पट्टा कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? शेर शाह ने। ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, भारत में चारबाग शैली का प्रथम मकबरा कहाँ है? चारबाग शैली का प्रथम मकबरा कहाँ है? तो ये है दोस्तों हुमायूं का मकबरा है, ठीक है, हुमायूं का मकबरा, ठीक है। तो याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए अगला क्वेश्चन है फिर, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहा जाता है? यानी द्वितीय ताजमहल किसे कहा जाता है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो ये बीबी का मकबरा, ठीक है, बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है ये? औरंगाबाद महाराष्ट्र में। आजम शाह ने इसका निर्माण कराया था अपनी बेगम राबिया उद दौरानी की याद में, ठीक है। तो यह याद रखिएगा, ठीक है।
कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो बीबी का मकबरा, जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? जिंदा पीर किसे कहा जाता था? औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था, ठीक है, औरंगजेब को। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, इक्कीस अप्रैल 1526 को, ठीक है, इक्कीस अप्रैल 1526 को इब्राहिम और बाबर के मध्य, जिसमें बाबर विजयी हुआ था, ठीक है, इक्कीस अप्रैल 1526 इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य। दीन ए इलाही नामक धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? ये क्वेश्चन दोस्तों पीएससी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। दीन इलाही नामक धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? अकबर द्वारा। कब शुरू किया गया था? पंद्रह सौ बयासी में, ठीक है, पंद्रह सौ बयासी में दीन इलाही नामक धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? पंद्रह सौ बयासी में अकबर द्वारा। सभी धर्मों को बराबर महत्व देना इसका उद्देश्य था, नया धर्म का ये। नेक्स्ट है, कौन अंतिम मुगल सम्राट थे? अंतिम मुगल सम्राट कौन थे? ये क्वेश्चन SSC एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। अंतिम मुगल सम्राट दोस्तों बहादुर शाह द्वितीय, जिसको बहादुर शाह जफर भी कहते हैं, ठीक है, बहादुर शाह जफर भी कहते हैं, तो बहादुर शाह द्वितीय। कई बार ऑप्शन में बहादुर शाह जफर भी रहता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की थी? आगरा से दिल्ली किसने, किस मुगल साम्राज्य ने आगरा से दिल्ली अपनी राजधानी स्थानांतरित की थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शाहजहां ने, ठीक है, ऑप्शन डी शाहजहां। शाहजहां जो है अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ था? किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ था? औरंगजेब का दोस्तों जो है दो बार राज्याभिषेक हुआ था, ठीक है, औरंगजेब। अगला क्वेश्चन है, अकबरनामा किसने लिखा है? अकबरनामा किसने लिखा है? अबुल फजल द्वारा लिखा गया अकबरनामा, ठीक है, अकबरनामा अबुल फजल द्वारा, ठीक है दोस्तों, तो ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया था? दिल्ली का पुराना किला, तो मैंने आपको बताया शेर शाह द्वारा, ठीक है, शेर शाह द्वारा बनवाया दिल्ली का पुराना किला, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अकबर ने किसे कविराज की उपाधि दी थी? कविराज की उपाधि किसे दी थी दोस्तों? बीरबल को, ठीक है, बीरबल को। अकबर ने किसे कविराज की उपाधि दी थी? बीरबल को।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। शाहजहां ने किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? मोती मस्जिद कहाँ पे बनवाई थी? बनवाई दोस्तों आगरा में, ठीक है। शाहजहां ने आगरा में मोती मस्जिद बनवाई थी। ताजमहल भी शाहजहां ने बनवाया था। दिल्ली का लाल किला, दीवाने आम, दीवाने खास, दिल्ली की जामा मस्जिद, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णकाल भी कहा जाता है। फिर हमारा लास्ट क्वेश्चन है, शाहजहां का मूल नाम क्या था? शाहजहां का मूल नाम क्या था? उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा खुर्रम, ठीक है। शाहजहां का मूल नाम क्या था दोस्तों? खुर्रम था, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये थे दोस्तों हमारे मुगल काल से related twenty most important question. Video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और लास्ट में अपना स्कोर यदि आपने पूरा सॉल्व किया तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ठीक है। और वीडियो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करंट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें दस प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है, मात्र पच्चीस रुपये की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।